आज हम बनाएगे रमजान महीने में बच्चों के लिए स्पेशल क्रिस्पी आलू के रोल यह आलू के रोल इतने सस्ते और टेस्टी बनते हैं कि आप इसे ज्यादा बनाकर डीप फ्रीजर में स्टोर भी कर सकते हो दस्तर्खान पर जब यह कुरकुरे आलू रोल बनाकर रखोगे तो रोजेदार सबसे पहले इसे ही खाना पसंद करेंगे तो चलिए रमजान के बाजार में मिलने वाले यह वेज आलू रोल किस तरह बनाते हैं देख लेते हैं रमजानी स्पेशल आलू के रोल बनाने के लिए यहाँ पर मैंने 500 ग्राम से ज्यादा उबले हुए आलू ली हूँ और इसका छिलका निकाल ली हूँ अब इन्हें अच्छी तरह से मैश कर लेना है जिससे के आलू के बड़े बड़े टुकड़े ना रहे आप चाहे तो च मैंने डूबले दालकर मकाय को मैंने उबालकर लए ले लिए अगर आपके पास यह नहीं है तो इसकी जगह पर आप ऊबले हुए मटर भी ले सकतें बच्चों को मकाय बहुत अच्छी लगती है तो इस तरह से आलू के ाले ऋच्छों को बहुत अच्छा लगता हैं और रोल में डालेगे तो बच्चों को बहुत अच्छा लगता है और अगर आपके पास मकाई के दाने नहीं हो उबलेवे मटर नहीं हो तो कोई बात नहीं सिर्फ आलू से भी आप बना सकते हो दो चम्मच मैंने शिमला मिर्च को बारिक काट कर ली हूँ अब एक छोटा चम्मच कुटी वी लाल मिर्च डालेगे अगर आपके पास कुटी वी लाल मिर्च नहीं है तो आप लाल मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हो आदा चम्मच काली मिर्च का पाउडर आदा चम्मच है जीरे का पाउडर एक छोटा चम्मच है चटपटा सा फ्लेवर देने के लिए चाट मसाला पाउडर आदा इंच अद्रक को क्रेश करके लिए हुँ मैंने दो हरी मिर्च को बारी काट कर लिया है तीखा आप अपने हिसाब से कम ज्यादा कर सकते हो अब नमक डालेगे टेस्ट के मुताबिक अब यहाँ पर देखिए मैं बच्चों के लिए special बना रही हूँ क्योंकि रमजान में हम तीखी तलीवी चीज़े जैसे chicken mutton की fry item बनाते ही है लेकिन अगर बच्चे रोजे रखे तो बच्चों को भी खुश करने के लिए मैं इसमें डालूगी cheese cube तो यहाँ पर मैंने अमूल के तीन cheese cube लिए हूँ अगर आप डालना चाते तो डाले बना इस cube भी कर सकते हो लेकिन बच्चों को यह flavor बहुत अच्छा लगता है cheese वगड़ा डालते है तो तो cheese को हम बारी ग्रेट करके डालेगे आपके पास कोई भी cheese हो तो आप इसमें डाल सकते हो तो इस तरह से ग्रेट करके cheese को डाल देना है बच्चे जब रोजे रखे और रोजा खोलने के टाइम पर आप उनकी फेवरेट आइटम दोगे तो बच्चों को भी बहुत अच्छा लगता है खाने में तो तीनों cheese को मैं इसी तरह से ग्रेट करके ले लेती हूँ तो अब इसमें हम binding के लिए डालेगे conflore तो यहाँ पर मैंने conflore ले लिया है तो दो से तीन चमच हम conflore डाल देते conflore नहीं है आपके पास तो आप इसमें मैदा भी डाल सकते हो या फिर bread crumbs भी डाल सकते हो जिससे binding बहुत अच्छी तरह से हो जाती है तो इसे अच्छी तरह से पहले mix कर लेगे अगर जरूरत पड़ेगी तो एक चमच फिर से हम इसमे conflore मिला देगे तो हलके हातों से सबी चीजों को mix कर लेना है मकाई, शिमला, मिर्च और चीज तीनों का combination साथ में बहुत अच्छा लगता है हलके हलके हातों से इसे mix कर लेगे ये देखिए mix करते टाइम पर थोड़ा धीला लगे तो और इसमे conflore डाल सकते हूँ आप तो अभी एक चमच और डाल देती हूँ मैं तो टोटल यहाँ पर चार चमच मैंने conflore लिए हूँ इस चमच से तो अगर आपको भी टीला लगे तो आप इसमे conflore मिला सकते हो या अगर आपके पास bread crumbs हो तो वो भी इसमें मिला सकते हो आटे की तरह इसे गून लेते हम हलके हातों से ये देखिए मैंने mix कर लिया है अभी इसे side में रख लेगे हम और roll बनाने के लिए उपर से जो चिपकाते हैं तो वो गोल बना लेते हैं मैदे का तो अभी इसे side में रख देती हूं मैदे का गोल बनाने के लिए यहाँ पर मैंने मैदा ले लिए चान कर तो तीन चमच हम मैदा ले लेगे तो पहले से ये घोल बना कर तयार कर लेना है आपने यहाँ पर कॉन फ्लोर लिया है तो कॉन फ्लोर भी दो चम्मट डाल देती हुआ थोड़ा नमक डालेगे टेस्ट के मुताबित ताके उपर से भी रोल बनने के बाद फिके फिके से ना लगे थोड़ा असा टेस्ट देने के लिए आपर थोड़ी सी कुटी वी लाल मिर्च लिएू मैंने और थोड़ी सी काली मिर्च है पाउडर है काली मिर्च का थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका घोल बना लेना है बहुत ज्यादा पतला भी नहीं और बहुत ज्यादा गाडा भी नहीं अगर बहुत ज्यादा गाडा गोल बना लोगे तो फिर रोल के उपर ज्यादा कोटिंग हो जाएगी और फिर वो खाने में मज़ा नहीं देगी तो हलका सा पतला बनाना है गुटली अच्छी तरह से तोड़ लेनी है इस तरह से चम्मच की मदद से मिक्स करते हुए ये देखिए अधा गलास पानी डालकर मैंने घोल तैयार कर लिया है गोल बहुत ज्यादा पतला भी नहीं है और बहुत ज्यादा गाड़ा भी नहीं है इस तरह का गोल हमें रेडी और यहाँ पर मैंने ब्रेड क्रम्स भी ले लिया है ये देखिए तो इस तरह से हम रोल को मैदे में डीप करके ब्रेड क्रम्स लगा कर फ्राय करते है ना तो बहुत अच्छे क्रिस्पी हो जाते तो अगर आपके पास ब्रेड क्रम्स नहीं हो तो टोस आते ना जीसे हम चा पर थोड़ा सा तेल लगा ले गया हम और थोड़ा सा आलू का ये मसाला लेना है जो आलू का मावा तैयार किया है हमने इसे गोल-गोल कर लेना है और आप चाहे तो इसे टिक्की का शेप दे सकते हो या सिलिंडर की तरह रोल बना सकते हो तब ही मैं रोल बना रही हूँ इस ने लिए इस तरह से आप इसका शेप दे सकते हो व कि व कुछ को इस तरह से खाने में बहुत me and कि buy और अनू से बनाये हैं बच्चो को बहुत पसंद है आलो चीज डाली है हमने आप इसमें गाजर भी डाल सकते हो हमने शिमला मिर्च और मकाई ली है तो देखिए इस तरह से छोटे-छोटे रोल बना लेना है और फिर इसे मैदे में डीप करना है जो हमने मैदे का गोल बनाया उसमें इस तरह से और फिर ब्रेट क्रम्स में डाल देना है इस तरह से डाल कर इसके उपर ब्रेट क्रम्स डालेगे उपर से बहुत क्रिस्पी लगते हैं ब्रेट क्रम्स की वज़ा से देखिए ये रोल हमारा इस तरह से तयार हो जाता है ये देखिए इस तरह से हम सारे रोल बना कर पहले तयार कर लेगे आप देख सकते हो कि हमने सिर्फ 500 ग्राम से थोड़े से ज्यादा आलू लिये थे उससे कितने सारे रोल बनकर तयार हुए सबी रोल पर मैंने मैदे का घोल और ब्रेट क्रम्स लगा कर रख दिया है इस टाइम पर आप इसे फ्रीज करना चाहते हो तो इसे पहले आपने कोई प्लेट में रख कर डीफ फ्रीजर में रख देना और रात भर में ये जब अच्छी तरह से कड़क हो जाएगे बरफ वाले हो जाएगे ना टाइट तो फिर उसके बाद आपको इसे निकाल कर कोई जीप लॉक पैकेट में या फिर एर टाइट डबबे में कोई भी एर टाइट डबबा हो उसमें रख कर आप पूरे रमजान महीने के लिए इसे रख सकते हो और जब भी आपको रमजान में इफ्तार में देर हो रही हो तो आप इसे आदा घंटा पहले फ्रीज में से निकाले और फ्राय करके खा सकते हो तो इस तरह से आप इसे फ्रीज भी कर सकते हो तो अभी हम यहाँ पर डाइरेक्ट फ्राय करने वाले तो चलिए इन्हें फ्राय कर लेते है रोल को फ्राय करने के लिए तेल अच्छी तरह से गरम कर लिया है अब एक एक रोल दालते जाएगे हम बिस्मिल्लायरमाने रहीं और इसे मीडियम फ्लेम पर फ्राइ करना है क्योंकि अंदर तो आलू हमारा उबला हुआ यह थोड़ी देर हम इसे ऐसे ही फ्राइ होने देगे उसके बाद इसे पलटना है यहाँ पर एक मीनिट हो गई है इसे हम पलट लेते हैं और उलटे पलटे अच्छे से सबी तरफ से गोल्डन होने तक फ्राइ करेगे यह रोल बहुत ही जटपड बन जाते सिर्फ आलू और हमने जो भी सबजिया डाली है उसकी जगह आपको जो भी पसंद हो वो सबजिया भी आप डाल सकते हो इसमें और घर की मसालों से बनाया है बहुत जल्दी बनने वाले रोले और खाने में भी बहुत टेस्टी लगते ह तो आप बच्चों को इसे टमाटर केचप के साथ भी दे सकते हो या हरे धनी पुदीने की चटनी होती है तो उसके साथ भी आप दे सकते हो और रमजान में ऐसा आपने बना कर रख ले ना स्टोर करके रखने से होता है कि कभी देर हो रही है रोजा खुलने के टाइम पर त बच्चों को तो बहुत ज्यादा पसंद आने वाले है यह रोल यह देखिए लग कितना अच्छा गोल्डन अजा रहा है तो जो रोल पहले डाले दे उसे में निकाल लेती हूँ यह देखिए माशालला बहुत अच्छे से फ्राई हुए बहुत अच्छे क्रिस्पी दिख रह में और वह प्रसा होते हैं जाट पट यह रोल बनकर तैयार वह जाते हैं और सब्सक्स नियुक्त देंटेश कर creepy लग खाने में अब सेधार यह ज़्सेदार लगते हैं यह देखिए इसकी आवाज भी सुना देती हुमें कि कितने ज्यादा क्रिस्पी बने है देखा कितने ज्यादा क्रंची और क्रिस्पी बने है और खाने में बहुत ही ज्यादा लाजवाब लगते है इसे में निकाल लेती हूँ तो मेरे पास जाली वाला बरतन है ऐसे तो इसम कर फ्राय किया था जिसकी वज़ा से अंदर की साइड बिल्कुल भी तेल नहीं जाता उपर से क्रिस्पी अंदर से सॉफ्ट आलू के रोल इतने टेस्टी बनते हैं कि बच्चे हो या बड़े सभी को पसंद आएगे तो आज की इपतारी स्पेशल आलू रोल की रेसीपी पसं देज़ दो आईट ए रेस्टेस। झाल झाल